ओम नमः शिवाय। नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल PURITY of life में मैं Neelam Shukla आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, सर्वपितृ अमावस्या, आश्विन मास की जो अमावस्या होती है उसे सर्वपितृ अमावस्या या पितृ विसर्जनी अमावस्या कहा जाता है, क्योंकि आज के दिन पितरों की विदाई का दिन होता है, पितृपक्ष का अंतिम दिन होता है। और धार्मिक शास्त्रों के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि पर हमारे पितृ, हमारे पूर्वजों की आत्माएं धरती पर आती हैं पितृलोक से, और पितृपक्ष के अंतिम दिन यानी अमावस्या तिथि पर वो वापस पितृलोक में लौट जाती हैं। तो आज का दिन पितरों की विदाई का दिन होता है। पूर्वजों की आत्माएं प्रसन्न हो हमसे और हमें आशीर्वाद देकर जाएं, इसके लिए पितृ विसर्जनी अमावस्या पर पितरों के निमित्त हमें दान तर्पण इत्यादि जरूर करना चाहिए। और इसके साथ ही कुछ विशेष उपाय भी मैं आज आपसे वीडियो में शेयर करने वाली हूँ, जो कि बहुत अचूक और बहुत सरल उपाय है, लेकिन आपके पितरों का आशीर्वाद वर्ष भर आपको आपके ऊपर बना रहेगा, जिससे कि जीवन में आने वाली समस्त बाधाएं भी दूर हो और किसी भी प्रकार की आपके जीवन में परेशानी हो, चाहे संतान प्राप्ति में बाधा हो, धन प्राप्ति में बाधा हो, विवाह में बाधा हो, घर में मांगलिक कार्य आपके रुके हुए हो, अगर आप इस कार्य को करते हैं तो आपके समस्त प्रकार की बाधाएं जीवन की दूर होती हैं। नौकरी में, व्यापार में, जीवन में आपको सफलता की प्राप्ति होती है। तो वीडियो को पूरा जरूर देख लीजिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कीजिए, शेयर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस तरह की सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। दोस्तों, बात करें सर्वपितृ अमावस्या की तो 6 अक्टूबर को सर्वपितृ अमावस्या है, जो कि बुधवार का दिन है। और इस बार सर्वपितृ अमावस्या पर बहुत ही शुभ और बहुत दुर्लभ योग कई वर्षों के बाद लग रहा है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार 11 वर्षों के बाद इस बार की सर्वपितृ अमावस्या पर गज छाया योग का निर्माण हो रहा है। तो गज छाया योग, सूर्य और चंद्रमा जब हस्त नक्षत्र में होते हैं तब गज छाया योग बनता है। और 6 अक्टूबर को सूर्योदय से लेकर शाम को चार बजकर चौंतीस मिनट तक सूर्य और चंद्रमा हस्त नक्षत्र में होंगे, तो ये गज छाया योग का प्रभाव रहेगा। ऐसा माना जाता है कि इस योग में श्राद्ध और दान करने से पितरों की आत्मा अगले 12 सालों के लिए तृप्त हो जाती है। ऐसे में इस खास संयोग पर, इस विशेष शुभ योग के लगने पर आपको सर्वपितृ अमावस्या पर अपने पितरों के निमित्त दान, तर्पण और श्राद्ध इत्यादि कर्म जरूर करना चाहिए। पितरों की आत्मा को शांति मिले, उन्हें श्रद्धा से आप अपना मन में स्मरण करते हुए दीप दान कीजिए उनके नाम पर। और इसके साथ ही कुछ गरीबों को, भूखे लोगों को भोजन जरूर कराइए। देखिए, सर्वपितृ अमावस्या पर जब हम पितरों के निमित्त कुछ दान करते हैं, उनका तर्पण करते हैं, तो पितृ प्रसन्न होते हैं।
और पितृ जब प्रसन्न होकर विदा होते हैं तो हमारे जीवन में किसी भी प्रकार की बाधा हो वो दूर होती है। चाहे पितृदोष की वजह से आप परेशान हो या फिर जीवन में किसी भी प्रकार की आपके परेशानी चल रही हो बहुत समय से, और आज आप अपने पितरों को स्मरण करते हुए अपने मन की परेशानी उनसे कहते हैं, शीघ्र ही आपकी परेशानी दूर होती है। देखिए, पितृ जब हमारे प्रसन्न होते हैं तो हमें जो आशीर्वाद देते हैं उससे हमारे जीवन में शुभता आती है, धन ऐश्वर्य की वृद्धि होती है, वंश वृद्धि का आशीर्वाद हमारे पितृ हमें देते हैं, आरोग्य का आशीर्वाद देते हैं, घर में सुख शांति समृद्धि बनी रहे, इस प्रकार का आशीर्वाद हमारे पितृ, हमारे पूर्वजों की आत्माएं जब प्रसन्न होती हैं तो हमें देती हैं। लेकिन अगर हम आज के दिन यानी सर्वपितृ अमावस्या पितृ विसर्जनी पर भी हम अपने पितरों को याद न करें और उनको स्मरण न करें, उनके निमित्त हम कुछ दान न करें, तो पितृ नाराज हो जाते हैं। और इस तरह से अगर अप्रसन्न होके, अतृप्त होके पूर्वज हमारे जब लौटते हैं पितृलोक में, तो हमारे जीवन में अलग-अलग तरह की परेशानियां, मतलब कई तरह की परेशानियों से हम घिर जाते हैं और ये भी समझ नहीं पाते हैं कि ये परेशानियां क्यों आ रही हैं, कहाँ से आ रही हैं। सभी तरह के आप उपाय करके देख लीजिए, जब पितृदोष होता है, पितृ हमारे प्रसन्न नहीं होते हैं, तो किसी भी उपाय का कोई असर प्राप्त नहीं होता है। इसलिए आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। इतने शुभ योग में जब पितृ अमावस्या लग रही है तो पितरों के निमित्त हमें विशेष रूप से कुछ न कुछ उपाय जरूर करना चाहिए। क्या करना चाहिए जिससे कि हमारे पितृ प्रसन्न हों? देखिए, पितरों को तृप्त करने के लिए कुछ बहुत करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन सिर्फ सच्चे मन से उन्हें याद कीजिए। एक लोचे, एक लोटे जल में अगर आप थोड़ा सा शक्कर डालते हैं, थोड़ा सा काला तिल डालते हैं और दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके अपने पितरों के नाम से आप 11 बार उनके नाम से आप मन में स्मरण करते हुए या ओम पितृभ्य देवताभ्यो नमः इस तरह से मंत्र जप करते हुए 11 बार इस मंत्र को बोल दीजिए, ओम पितृदेवताभ्यो नमः इस मंत्र को बोलकर अर्घ्य दीजिए। अर्घ्य आप किसी पात्र में दे दीजिए या किसी पौधे में, किसी भी गमले में भी आप अर्घ्य दे दीजिए। दक्षिण दिशा की तरफ आपका मुख हो, क्योंकि हम पितरों को अर्घ्य देते हैं तो दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके देते हैं। ऐसा माना जाता है कि पितरों की दिशा जो है वो दक्षिण दिशा होती है। तो पितरों को स्मरण करते हुए आप 11 बार में वो जल दीजिए या फिर एक बार में ही जल दीजिए, लेकिन आप स्मरण करते हुए मन में इस मंत्र का और फिर आप जल दीजिए, तो इससे आपके पितर प्रसन्न होते हैं। ये अर्घ्य स्वीकार करके आपको आशीर्वाद देते हैं। आज हमें चाहिए कि आज कुछ भोजन की सामग्री, कच्ची सामग्री, दाल, चावल, आटा, घी, तेल, दूध और खीर की सामग्री अगर हो तो दूध, चीनी और चावल इत्यादि आप किसी ब्राह्मण को दें। ब्राह्मण को ही क्यों दान देना चाहिए? देखिए, जब हम पितृ को दान देते हैं, पितरों के निमित्त दान देते हैं, तो हमें ब्राह्मण को दान देना चाहिए, ऐसा हमारे शास्त्रों में कहा गया है। तो पितरों की आत्मा को शांति मिले इसलिए हमें ब्राह्मण को दान देना चाहिए। लेकिन इसके अलावा भी आप चाहें तो किसी गरीब को, मजदूर को, भूखे व्यक्ति को भोजन दे सकते हैं, जरूरतमंद को आप मदद कर सकते हैं, किसी भी प्रकार का कोई संशय नहीं है। लेकिन पितरों को स्मरण करते हुए जो आप दान देते हैं, अगर ब्राह्मण को दें, उसके बाद आप चाहें जितना दान दक्षिणा किसी और को देना चाहें दें, कोई फर्क नहीं पड़ता है। पितृ प्रसन्न होते हैं और आपकी जीवन में आने वाली समस्त बाधाएं दूर होती हैं।
देखिए, आज के दिन जो हमें सबसे ज़रूरी जीव होते हैं जिनको भोजन देना चाहिए वो होता है कौवा। और कौवे को भोजन दीजिए, कुत्ते को, चींटी को, और आज के दिन पीपल के वृक्ष के नीचे भी आपको भोजन की सामग्री रखनी चाहिए। लेकिन कैसा भोजन हम इन जीवों को दें, इसके लिए जो सुबह हम भोजन बनाते हैं उसी भोजन में से हमें इन्हें देना चाहिए। तो अपने रसोई की शुद्धता का ध्यान रखते हुए घर में शुद्ध सात्विक भोजन बनवाएं और जो भी भोजन आज आप बनवाते हैं उस भोजन में से पत्ते पर निकालकर थोड़ा-थोड़ा सभी सामग्री में से आप कुत्ते को खिला दीजिए। उसके साथ ही आप कौवे के नाम पर आप छत पर अपने रख सकते हैं या बाहर किसी खुली जगह पर भी रख सक-, रख सकते हैं। गाय को दीजिए और उसके अलावा चींटी के बिल के पास या किसी भी जगह पर आप थोड़ा सा अन्न, थोड़ा सा भोजन में से आप चींटी के नाम पर भी रख दीजिए। और इसके साथ ही आज ब्राह्मण को भोजन जरूर कराना चाहिए। किसी भी ब्राह्मण को घर बुलाकर भोजन कराएं और अगर घर पे बुलाना संभव ना हो तो जैसे मैंने पहले बताया, भोजन की कच्ची सामग्री आप किसी ब्राह्मण को देकर आ जाइए दक्षिणा के साथ, मतलब कुछ पैसे जरूर हो जब आप किसी को दान देते हैं तो। वस्त्र इत्यादि का भी दान कर सकते हैं, फलों का दान करना भी आज बहुत श्रेष्ठ रहता है। तो आज अपने पितरों को मन में स्मरण करते हुए जो भी दान दक्षिणा आप किसी को भी दे रहे हैं, अपने मन में अपने पितरों का ध्यान रखें। इस प्रकार से अगर आप दान देते हैं तो पितर उसे स्वीकार करते हैं और खुशी-खुशी विदा होते हैं, तो आपके जीवन में हमेशा शुभता बनी रहती है, खुशियां बनी रहती हैं, घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। सर्वपितृ अमावस्या पर एक ऐसा उपाय जिसे करने से वर्ष भर आपके पितरों की आत्मा आपको आशीर्वाद देती रहेगी, पितर तृप्त होकर जाएंगे। तो आज के दिन आपको चाहिए कि आप आज एक मिट्टी का घड़ा लीजिए। मिट्टी का घड़ा अपने हिसाब से देख लीजिए, थोड़ा बड़ा या छोटा कैसा भी ले सकते हैं। उसमें आपको घर से ही पानी भर कर लेके जाना है। अपने घर से ही पानी भर लीजिए उस पात्र के अंदर, मिट्टी के पात्र में, और उसके बाद से आप इस पात्र में थोड़ा सा शक्कर या शहद डाल दीजिए। आप एक रुपये का या पाँच रुपये का, दस रुपये का उसमें सिक्का डाल सकते हैं। थोड़े से काले तिल डाल दीजिए और ये जो पानी का मटका है इसे पीपल के पास ले जाकर रख दीजिए। अपने पितरों का मन में ध्यान कीजिए, मन में हृदय से उनको सच्चे मन से स्मरण करते हुए उनसे प्रार्थना कीजिए कि हे पितृदेवता, पितृपक्ष के दौरान जाने अनजाने अगर हमसे कोई भी भूल चूक हुई हो तो उसके लिए हमें क्षमा कीजिए और हम पर कृपा कीजिए। जो भी हमारे जीवन में परेशानियां हैं उसे दूर कीजिए और आपके मन में अगर कोई भी विशेष कामना है अपने पितरों का मन से ध्यान करते हुए अपने पितरों का और उनसे अपने मन की कामना कहिए तो आपके मन की समस्त कामनाएं पूर्ण होती है। दोस्तों, ये जो तरीका होता है पितरों को तृप्त करने का, ये एक शास्त्रीय नियम है। अगर आप देखेंगे तो कई जगहों पर ऐसा होता है कि जब कोई मतलब किसी की डेथ हो जाती है तो पीपल के वृक्ष में वो मिट्टी की मटकी बांधकर और लटका देते हैं और साथ ही साथ उस मटकी में छेद भी कर देते हैं, जिससे कि धीरे-धीरे पानी टपकता रहता है और प्रयास किया जाता है कि पूरे तेरह दिन तक ये पानी जो है भरा रहे मटके के अंदर, तो समय-समय पर उसमें पानी डाला जाता है।
जिससे उस जीव को, उस आत्मा को जल मिलता रहे और वो तृप्त रहे। तो इस प्रकार से हम पितरों को तृप्त करने के लिए अगर सर्वपितृ अमावस्या पर ये जल किसी पीपल वृक्ष के नीचे रखते हैं तो पितरों का आशीर्वाद भी हमें प्राप्त होता है और वर्ष भर हमारे पितृ तृप्त रहते हैं और जब हमारे जीवन में कोई भी परेशानी होती है तो हमारे पितरों के आशीर्वाद से वो दूर हो जाती है। तो सर्वपितृ अमावस्या पर यानी 6 अक्टूबर को आप ये उपाय ज़रूर कीजिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस तरह की सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।